कैसे हैं बच्चों उम्मीद करते हैं बच्चों आप लोग अच्छे होकें तो बच्चों आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं आज हम लोग किर पार्थरसिप अकॉंटिंग के अंतरगत आज हम लोग पढ़ेंगे Profit and Loss Application Accounts से Related Journal Inquiry चुकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने Profit and Loss Application Accounts के Format और उसके Concept को जान चुके हैं और साथी साथ हमने एक Question भी इसके Base के अधार पर बना चुके हैं तो वैसे वच्चो जो हमारी वीडियो से पहली वर जुर रहे हैं उन सभी बच्चो से Request है कि वो हमारा पिछला वीडियो जरूर देखें क्योंकि उसके अंतगत मैंने Profit and Loss Accounts से Related सारे Conceptuali Portion को बता रखा है उसके बाद ये हमारी इस वीडियो को देखने का काम कीजिएगा बच्चो अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो Like and Subscribe जरूर कीजिएगा तो अब हम लोग Profit and Loss Accounts से Related Journal Entry को समझते हैं तो हम लोगों ने बताया था हम ने बताया था कि Profit and Loss Appropriation Account Profit and Loss Accounts का Extension फर्म होता है तो Profit and Loss Accounts से जो भी Profit होते हैं या जो भी Loss होते हैं उसे हम कहां Transfer कर दते हैं उसे हम Profit and Loss Appropriation Accounts में Transfer कर दते हैं तो जैसे ही Profit and Loss Accounts का जो Profit या Loss होता है जब उसे हम Appropriation Accounts में Transfer करते हैं तब क्या Journal Entry होते हैं चुकि समझने वाली बाते होती है बच्चों कि profit का balance always liability होता है firm के लिए और firm अगर अपने profit को transfer करेगा profit and loss application account में तो profit and loss का जो balance होते हैं वो घट जाएंगे और जैसे ही liability घटेंगे उसे हम क्या कर देंगे? debit कर देंगे और जिसे credit कर देंगे? चुकि transfer कर रहे है profit and loss application account में तो profit and loss application account को क्या कर देंगे? credit कर देंगे देखेगा बच्चों जब हम लो balance transfer करते है profit and loss का profit and loss application account में तो अगर profit है तो profit and loss account debit to जड़नलिक्री क्या होते है? profit and loss application account फिर समझे रहो profit and loss firm के लिए liability है और जब उसे वो transfer कर देते हैं profit and loss appropriation account में तो उनके liability खत्म हो जाते हैं और वो क्या बन जाते हैं? debit हो जाते हैं तो profit and loss को debit कर दिया गया और profit and loss appropriation को क्या कर दिया गया? credit कर दिया गया अगर loss होंगे तो just इसके opposite journal entry कर दिये जाएंगी यानि यहाँ पर entry होंगे profit and loss appropriation on debit to profit and loss account के लिए रवच्चो? हाँ सरी अब second हम लोग journal entry को देखने का काम करते हैं second journal entry क्या होता है? चुकि profit and loss appropriation एक काम क्या हम तक होता है? हम partnership deed से related जितने भी provisions होते हैं उसको transfer करने का काम करते हैं तो second आपके आते हैं interest on capital का जब interest on capital चार्ज किया जाता है समझने का काम कीज़ेगा अगर capital पर interest दिया दिया जाता है firm के द्वारा तो ये firm के लिए क्या होते हैं? सर्थ ये firm के लिए expensive होंगे चुकि ये capital पर interest क्या firm partners के हाथों में देते हैं कि उसके capital में transfer कर देते हैं सर्थ उसके capital में transfer कर देते हैं जैसे ही expenses होंगे interest on capital उससे हम लोग क्या कर देगे? debit कर देगे देखो बच्चो हम लोगों ने interest को अगर capital पर interest चार्ज किया तो interest on capital हमारे लिए expensive और expensive होने के कारण हमने इससे क्या कर देगे? क्योंकि हम क्सके account में जelमा कर देते? Partners के capital in account में यूंसे निप देख्च में लिए लावरिटी कहा होता है जैसे ही उसके account våra आद। पर falando आपने की साबदी क्या देखाएगा? तो expenses को कहा ट्रांसपर किया जाता है चुकि यहां पर यह एप्रोपीशन से रिलेटेड है इसलिए ऐसे expenses को हम कहां ट्रांसपर कर देंगे Profit and Loss Appropriation Account में जैसे भी Profit and Loss Appropriation Account में ट्रांसपर करेंगे जर्नलीटी क्या हो जाएगे Profit and Loss Appropriation Account डिभी Influence on Capital Account बाते के लिए है हाँ सब्सक्राइब यह आपके लिए क्या है यह आपके लिए लाविटी यानि फर्म के लिए लाविटी सेव अब ठर्ड इंट्री को हम लोग देखते हैं Interest on Prime का यह Interest on Prime का इंट्री क्या किया जाएगा फिर से समझने का काम करते हैं Interest on Prime के लिए क्या है ? Interest on Prime के लिए इंकम है क्योंकि जब पार्टनर पैसे लिकालते हैं तो फर्म ऐसे इंकम पर ऐसे एमंटक पर इंप्रेस्ट बसूल करते हैं तो यह फर्ण केलिए क्या हो जाएगा इंकम हो जाएगा और जैसे ही इंकम होगा उसे डेट कीजिएगा के घड़ी किजिएगा उसे क्रेड़ी कर दीजिएगा देखें दों Graduate को मैंने क्या कर दिया गिज़ इंचर्ट कर दिया और यह से कहां से निकाल गडा पार्टनर्स के कैसा लिजय करेगा तो आपका लड़ निवार्डियर बढ़ जाएगा लेदी अगसे इस अस लेडलगते जंगा वह ज़ाया इंचर्ण सवर ट्रायं Er इसे ट्रांपर करेंगे है। पुरेविट हो जाएंगे और प्रॉपिट अ लोस एक्छो कीशन लेगा वाजाएंगे। पुरेविट हो जाएंगे। सेम उसी परकार से अब निक्स्ट इंपरी को हम लोग देखते हैं। जब पार्टनर्स को salary या commission दिया जागा है, fund के लिए क्या है, expenses है, expenses होंगे, तो partners के salary और commission को क्या कर दिया जाएगा, debit कर दिया जाएगा, और फिर से ये पैसे कहां जमा कर देंगा, partners के capital में, जर्ण बनेटी क्या हो जाएगा, partners salary या commission account debit to partners capital account, जैसे ही profit and loss application account में ट्रांसपर कीज़ेगा, जर्ण बनेटी क्या हो जाएगा, profit and loss application account debit to partners salary या commission account, बाते के लिए हैं, अब यहाँ पर क्या होते हैं कि जब profit and loss application account बनाया जाते हैं, तो कभी कभी firm क्या करते हैं कि उस profit का, कुछ person अपने receive me transfer करने का क्म करते हैं, बचा कर रखने का क्म करते हैं, या receive funds बनाने का क्म करते हैं, जब receive funds बनायांगे, तो क्या profit and loss application account का balance बढ़ जाएगा कि घड़ जाएगा घड जाएगा। Jaysे ही profit and loss application का balance बढ़ जाएगा, उसे हम क्या कर देगा देगे और एक क्या बना देगे रिजर्ग कर देगे रिजर्ग कर देगे रिजर्ग फंड स्याफूर्ट का का बालन्स लिकाला जाता है या तो आपके net profit बता सकते हैं या तो यह balance आपका net loss बता सकते हैं या आपकोपेशन का balance इसा बैलेशन है तो उसे किसे दे दिया जाता है पार्टनर्स को दे दिया जाता है, जब पार्टनर्स को दे दिया जाता है, तो पार्टनर्स में वो डिस्टिब्यूट कर दिया जाता है, तो पार्टनर्स में जैसे ही डिस्टिब्यूट किया जाएगा, जैसे ही डिस्टिब्यूट किया जाएगा, जैसे ही डिस्टिब्यू और Profit and Loss Appropriation Account को क्रेटिट कर दिया जाएगा. ध्यान देने वाली बाते हैं बच्चों, कि यह जो हम Partners Capital का यूज कर रहे हैं, यह कुछ सिच्वेशन में कर रहे हैं, जब हमारा Capital अगर यह Capital Fixed होता, तो जहां पर मैंने Partners Capital का यूज किया है, जहां जहां मैंने Partners Capital का यूज किया है, वहां पर कौन से वड़ का यूज कर दिया जाएगा. अगर Capital Fixed है, तो वहां पर Partners Current Account वड़ का यूज किया जाएगा. के लिए बच्चों, तो यह था आपका Profit and Loss Appropriation Account. अगर आपको पसंद आते हैं, तो इसे लाइक and सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा. थांक्यों बच्चों.